मूवी शुरू होती है जहाँ हमें एक एडवांस टेक्नोलॉजी वाली स्पेसशिप दिखाई जाती है, लेकिन अंदर जाते से पता चलता है कि उसमें कोई हादसा हुआ है। पीछे से एक चूहे की दहाड़ने की आवाज़ आती है और एक लड़की पैनिक में अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश कर रही है और उसके कान में लगे ट्रांसमीटर से आवाज़ आती है कि हम गेट तभी खोलेंगे जब तुम सैंपल को सिक्योर करके वापस लाओ। वो उड़ते उड़ते बड़ी सावधानी से जाकर मुश्किल से तीन सैंपल्स को ट्रे में से निकालकर सिक्योर कर लेती है। एकदम से सायरन बजता है और पीछे मुड़ के देखने पर उसे वो मॉन्स्टर चीखते हुए दिखता है। धमाकों का फ़ायदा उठाकर वो पूरी जान लगाकर भागती है और फुर्ती से कैप्सूल खोल के वो खुद को अंदर लॉक कर लेती है। बिना समय वेट करे वो अपने कैप्सूल को शिप से इजेक्ट कर लेती है और चैन की साँसें लेती है। लेकिन कांच क्रैक होने की वजह से उसका कैप्सूल ब्लास्ट हो जाता है और टुकड़ों में बिखर जाता है। फिर सीन कट होके एक हरे भरे घने जंगल में डेविस और उसके फ्रेंड्स वॉक कर रहे होते हैं और आगे जाकर उन्हें बड़े बड़े गोरिल्लास अपनी फैमिली के साथ चिल करते हुए नज़र आते हैं। डेविस एनिमल्स का एक्सपर्ट होता है और वो अपनी टीम को ट्रेनिंग देने आया है। वो आगे आकर पावो से इशारों से बात करने लगता है और उसे शांत करने की कोशिश करता है। धीरे से वो शांत होता है और सबके चेहरों पर मुस्कान आती है, लेकिन पीछे से झाड़ियाँ हिलने की आवाज़ आती है और जॉर्ज वहाँ आ जाता है, जो कि वहाँ सबसे खतरनाक और शक्तिशाली है, जिसे देख पावो अपनी छाती ठोकने लगता है और बड़ी बड़ी आँखें करके इधर उधर टहलने लगता है। डेविस सबको फ्रीज होने के लिए कहता है और कॉर्नर की साँसें तेज होने लगती है और वो पीछे जाने लगता है। पावो उसके पीछे भागने लगता है और आगे जाकर वो उसे चोट पहुँचाने ही वाला होता है कि उसे ज़ोर की टक्कर पड़ती है। जॉर्ज दहाड़ के उसे डरा देता है। डेविस भाग के जॉर्ज के पास आता है और उसे शांत करने लगता है और वो समझ जाता है कि जॉर्ज कॉर्नर की फिरकी ले रहा है। वो दोनों उस पर हँसते हैं। फिर वो जॉर्ज और पावो का सुलह करवाता है और जॉर्ज को हाथ देता है तो वो कुछ ऐसा करता है और वो उस पर हंसता है। फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। रात में डेविस के कार से घर लौटते वक्त आसमान में पूरी तेज़ी से चमकते हुए तीन अलग अलग जगह पर वो सैंपल्स गिरते हैं, जिसकी टॉक्सिक गैस को जाकर एक भेड़िया, जॉर्ज और एक मगरमच्छ सूंघ लेते हैं। अगली सुबह डेविस को एक खबर मिलती है और चिंता में जल्दी से वो जॉर्ज के पास आ जाता है। जॉर्ज ने एक भालू की जान ले ली है और वो सहम कर एक पत्थर की गुफा के अंदर जाकर बैठ गया है। डेविस गन नीचे करवाता है और शांति से उसके करीब जाकर उससे बात करता है। जॉर्ज उसे बताता है कि वो उदास है और इसके लिए सॉरी बोलता है। फिर वो हड़बड़ाते हुए बाहर आता है और डेविस उसका साइज़ देखकर शॉक हो जाता है। फिर वो उसे सावधानी से शांत कराकर पीछे हट जाता है। वहाँ से वो जंगल आते हैं जहाँ कई पेड़ों को चीरते हुए वो सैंपल गिरा था और उसे कलेक्ट कर लेते हैं। वहीं ब्रेड फ्रस्ट्रेशन में गुस्से से तोड़ा फोड़ी कर रहा होता है, क्योंकि उन्होंने स्पेसशिप के तबाह होने के कारण बिलियंस ऑफ़ डॉलर्स का घाटा खाया है। फिर उसकी बहन क्लेयर आती है, पर उसे इससे जरा भी फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनका लैब में करा हुआ एक्सपेरिमेंट सफल हो गया है और वो उसे रिमोट दबाकर खुशी से बताती है कि न्यूज़ में उस सैंपल की गिरने की खबर मिली है, हमें बस उसे वापस लाना है, जिससे ब्रेड को आशा मिलती है। फिर वो बुर्क नाम के प्राइवेट मिलिट्री ऑफिसर को उसे कलेक्ट करने के लिए भेजते हैं। इसकी बॉडी देखकर ऐसा लगता है कि अपने हीरो को आखिरी में टक्कर देगा। फिर हेलीकॉप्टर आवाज़ करते हुए लैंड करता है और पूरी सावधानी से जाकर वो सैंपल को सिक्योर कर लेता है। लेकिन वो क्लेयर को बड़ी सी स्क्रीन के थ्रू बताते हैं कि सैंपल में जो भी था वो सब खत्म हो चुका है। लेकिन अजीब बात यह है कि ये सारे भेड़िए मरे पड़े हैं। क्लेयर समझ जाती है कि एक भेड़िया उस सैंपल से इन्फेक्ट हो चुका है और उस भेड़िए को पकड़ने के लिए कहती है। फिर डेविस को टैबलेट के थ्रू जॉर्ज के लैब रिजल्ट्स दिखाए जाते हैं, जिसमें पता चलता है कि जॉर्ज हर मिनट अलार्मिंग रेट से ग्रो कर रहा है। ये देखकर डेविस जॉर्ज के लिए चिंतित हो जाता है और इस मुश्किल समय में जॉर्ज से वादा करता है कि वो इसका हल निकाल के रहेगा। आगे जाकर केट डेविस से आकर मिलती है, जो बताती है कि वो उस एक्सपेरिमेंट वाली कंपनी में साइंटिस्ट है। डेविस उससे जॉर्ज के साथ जो हो रहा है उसके जवाब माँगता है और उसके ना कहने पर जाने लगता है, तो वो उसे उसके बारे में बताने लगती है। उनके अंदर जाते थे जॉर्ज को बहुत तेज़ी से भूख लग रही होती है और वो बड़े मासूम तरीके से खाना माँगता है। डेविस इशारों से उसे बताता है कि खाना आ रहा है। वो बात करना कंटिन्यू करती है कि जॉर्ज ने कल दुनिया के सबसे पावरफुल एनिमल को मार गिराया। केट जल्दी से उसे बताने लगती है कि जॉर्ज के डीएनए में अलग अलग एनिमल्स पर डीएनए मिक्स हो चुका है। जॉर्ज बेताब होकर इधर उधर चलने लगता है। केट डेविस से कुछ टेक्निकल बातें करने लगती है और कहती है कि इस दुनिया में सिर्फ़ मैं ही हूँ जो जॉर्ज को क्योर कर सकती हूँ। इतनी ही देर में जॉर्ज केज ठोक कर दहाड़ने लगता है। भारी पत्थर उठा के दहाड़ते हुए उस केज को बार बार ठोकने लगता है। जल्दी से डेविस साइड में कूदता है और जॉर्ज केज तोड़कर बाहर आ जाता है। खूंखार होकर दरवाजे और दीवार तोड़कर वो बाहर चला जाता है। इतने बड़े शरीर को लेकर वो अचानक से लोगों के बीच आ जाता है, जिसे देख लोग चीखते हुए वहाँ से भागने लगते हैं। डेविस उसका गाड़ी से पीछा करते हुए आता है और बाहर निकल के बड़े प्यार से जॉर्ज को शांत करवाता है। जॉर्ज पीछे मुड़ता है और पुलिस बंदूकें तान कर खड़ी होती है, लेकिन डेविस उन्हें भी शांत करवाता है। सिचुएशन कंट्रोल में आने वाली थी कि ऊपर से हेलीकॉप्टर की आवाज़ आती है और पलक झपकते से जॉर्ज को शूट करा जाता है। जॉर्ज गुस्से से आगे बढ़ता है, पर गोलियाँ उस पर असर करके उसे बेहोश कर देती है। इसी समय बुर्क उसकी टीम के साथ बड़े बड़े पहाड़ों के बीच से गुजरते हुए उस इन्फेक्टेड भेड़िए को ढूंढ रहा है। वो बड़ी सावधानी से नीचे उतरकर आगे बढ़ता है और आवाज़ आने के कारण सब चुपचाप चौकन्ने होकर बंदूक तान कर खड़े हो जाते हैं। एकदम से हिरणों का झुंड वहाँ से निकलता है और उनकी जान में जान आती है। फिर दहाड़ने की आवाज़ आती है और एक आदमी को कच्चा चबा लिया जाता है। इमीडिएटली वो उस पर गोलियों की बौछार करता है, पर एक एक करके वो सबको मौत के घाट उतार देता है। फिर ऊपर हेलीकॉप्टर से मशीन गन चलने लगती है। वो घनी झाड़ियों में से छलांग लगाता है और डायनासोर जितना बड़ा शरीर लेकर हेलीकॉप्टर पर वार करता है और वो ऑफिसर को पेडिग्री की तरह चबाकर निकल जाता है। रात में डेविस और केट को अरेस्ट करके ऑफिसर हार्वी के पास लाया जाता है, जिससे डेविस जॉर्ज का पता पूछता है और उन दोनों के बीच तनाव बढ़ जाता है। लेकिन हार्वी उन्हें प्लेन के अंदर भेज देता है। प्लेन हवा में उड़ रहा होता है और अंदर डेविस नोटिस करता है कि दिन में लगे जॉर्ज के घाव अभी तक भरा भी चुके हैं। हार्वी उनके पास आता है और डेविस उसे सीरियस वार्निंग देता है कि जॉर्ज को अभी प्लेन में रखना सुरक्षित नहीं है। और हार्वी बेफिक्र होकर कहता है कि सब कंट्रोल में डेविस उसे कहता है कि केट जॉर्ज को ठीक कर सकती है। तो हार्वी उसे केट का सच बताता है कि उसे एनर्जी इन कंपनी से दो साल पहले ही निकाल दिया गया है, जिसे सुनकर डेविस सोच में पड़ जाता है। केट उससे माफ़ी मांगती है और उसे सच बताती है कि उसके पास जॉर्ज का इलाज नहीं है। भेड़िए को पकड़ने में नाकामयाब होकर अब ब्रैड और क्लेयर को भनक लग जाती है। केट उनके खिलाफ सबूत इकट्ठा करने में लग गई है। फिर क्लेयर ब्रैड को अपना इविल प्लान बताती है कि हमारे पास एक इंजेक्शन है जो इन एनिमल्स को कंट्रोल करने में मदद करेगा। हम उन्हें यहाँ बुलाने के लिए रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करेंगे और जब मिलिट्री उस जायंट भेड़िए को मार डालेगी, तब हम उसका डीएनए सैंपल निकालकर उसे बेचकर माला माल हो जाएँगे। ये जानते हुए कि जॉर्ज अभी भी प्लेन में है, वो उस सिग्नल को बेरहमी से चालू कर देता है। वो खूंखार सा जंगली भेड़िया रोड पर आतंक मचा रहा होता है और रेडियो वेव सुनकर उसके कान खड़े होते हैं और वो निकल पड़ता है तबाही मचाते हुए उसे बंद करने के लिए। वहीं पानी में से भी एक बड़ा सा जानवर डरावनी तरह से मूव होने लगता है और अब वो सिग्नल पहुँचता है प्लेन में।
जॉर्ज के भी कान और रोंगटे खड़े होने लगते हैं और वो घुर्राने लगता है। प्लेन में हलचल मचती है और जॉर्ज केज फाड़कर बाहर निकलता है। सब इमीडिएटली अपनी बंदूक निकालकर फायर करने लगते हैं। जॉर्ज खूंखार होकर सबको चींटियों की तरह मसलने लगता है। वहीं डेविस अपनी बेड़ियां तोड़ता है और गन रेडी करने लगता है। वहीं पीछे जॉर्ज इंस्पेक्टर हार्वी को दबोच कर अपना चिड़चिड़ापन बहुत मुश्किल से कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा होता है। उस पर पीछे से गोलियां चलने लगती है। वो गुस्से से जाकर उस आदमी को उठा लेता है। गोलियां इधर उधर चलने लगती है और उड़ते प्लेन में ब्लास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से प्लेन क्रैश होने लगता है। अब बाहर से आने वाली हवा सबको खींचने लगी है। जॉर्ज दहाड़ते हुए आगे आने लगता है, लेकिन डेविस और केट मिलकर उस पर भारी भरकम क्रेन को फेंक देते हैं। फिर एरोप्लेन खोलकर केट चिल्लाते हुए बाहर निकलकर अपना पैराशूट खोल लेती है। अब जॉर्ज की आंखें खुलती है और क्रेन को साइड में करके वो आगे बढ़ने लगता है। डेविस जैसे तैसे वहां से हार्वी को निकालने की कोशिश करता है, तभी जॉर्ज आकर उन पर पंजा मारता है, पर वो वहां से उड़ निकलते हैं और खुले आसमान में जाकर अपना पैराशूट खोलकर अपनी जान बचा लेते हैं। लेकिन जॉर्ज के साथ वो प्लेन जाकर नीचे क्रैश हो जाता है। लेकिन जॉर्ज अभी मरा नहीं था, क्योंकि नीचे उनको उसकी बॉडी का कहीं भी नामो निशान नहीं दिखता है। फिर हार्वी डेविस को उसे बचाने के लिए शुक्रिया करता है और उनके बीच अच्छे टर्म्स बन जाते हैं। अगले ही पल में ब्रैड और क्लेयर के पास एफबीआई उनके लैब का सर्च वारंट लेकर आ जाती है और लैब का चप्पा चप्पा छानने लग जाती है। केट डेविस के पास आती है, पर वो उसके झूठ के कारण अब उसके साथ काम नहीं करना चाहता। इसी कारण से डेविस को लोग अच्छे नहीं लगते। जॉर्ज जब छोटा था तो वो एक ट्रैक के नीचे छुप गया था, क्योंकि कुछ लोग उसकी माँ को मार रहे थे ताकि उसके हाथ काट कर उसे बेच सके। जॉर्ज अकेले कभी नहीं बच पाता, तो डेविस ने आकर उन लोगों से उसकी जान बचाई और उन्हें मार के तब से जॉर्ज को अपने पास रख लिया। फिर केट भी उसे बताती है कि कैसे क्लेयर ने उसकी रिसर्च का गलत इस्तेमाल करा और उसके भाई की जान चली गई, और अब वो चाहती है कि उसकी कंपनी का विनाश हो जाए ताकि आगे ऐसा किसी के साथ ना हो, और दोनों में वापस सुलह हो जाता है। ऊपर से हेलीकॉप्टर आते हैं और उन्हें मिलिट्री बेस ले जाया जाता है, जहां वो स्क्रीन के थ्रू देखते हैं कि जॉर्ज और वो भेड़िया साथ में है। फिर डेविस और केट कॉर्नल को समझाते हैं कि वो रेडियो वेव्स को बंद करने के लिए पूरे Chicago में तबाही मचा देंगे और आपको Chicago को इवैक्यूएट कर देना चाहिए, और कॉलोनल उनकी बात नहीं सुनते हैं और एफबीआई के कहने पर उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं। आगे जाकर डेविस नाटक करके एक गली में आ जाता है। फिर वो ऑफिसर्स को बातों में उलझाता है और एकदम से उन पर वार करके उन्हें बेहोश कर देता है। फिर वो सीक्रेटली एक हेलीकॉप्टर को ढूंढते हैं, लेकिन वो उसका गेट खोले उसके पहले ही हार्वी वहां आ जाता है। वो उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि सब इन एनिमल्स को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, अगर हम क्लेयर से उनका इंजेक्शन लेकर उन्हें ठीक कर दे तो Chicago बॉम्ब से उड़ने से बच जाएगा। तो हार्वी खुशी से उन्हें हेलीकॉप्टर की चाबी फेंक कर दे देता है। फिर वो चाबी लगाकर घुमाते हैं और निकल पड़ते हैं शहर को तबाह होने से बचाने। यहाँ कॉलोनल स्क्रीन के सामने खड़े होकर भेड़िए और जॉर्ज पर हमला करवाते हैं और ऑफिस में सबकी नजरें उसे देख रही होती है। फील्ड पर सारे ऑफिसर सावधानी से उसकी तरफ बढ़ते हैं। अगले पल गोलियां चलने लगती है, हलचल मच जाती है और आखिरी सीन कैमरामैन की मौत का होता है। फिर कॉलोनल Chicago में बड़े बड़े बम गिराकर उन्हें मारने का ऑर्डर दे देता है। यहाँ हार्वी कोने में आकर इस सब की खबर डेविस को दे देता है। Chicago पहुंचकर वो नीचे देखते हैं कि सिविलियंस को वहां से निकाला जा रहा है और अगले ही पल में एक बड़ी सी जीप उनकी आंखों के सामने से उड़ते हुए निकलती है और नजर घुमाने पर जॉर्ज और वो भेड़िया यहाँ वहां कूद कूद कर पूरे शहर को तबाह कर रहे होते हैं। वो भेड़िया ऊंची छलांग लगाता है और एक हेलीकॉप्टर को जमीन में दाग डालता है। जॉर्ज मिलिट्री टैंक को एक हेलीकॉप्टर पर फेंक कर उसे गिरा डालता है। उस भेड़िए पर पीछे से गोलियां चलती है। वो पीछे मुड़ के अपनी पूंछ से एक कांटा फेंकता है और हेलीकॉप्टर घूम घूम कर तबाह हो जाता है। मिलिट्री अपनी जान लगा लगा कर थक गई है, पर तबाही रुकने का कोई नामो निशान नहीं है। लहरें उठने लगती है और आगे जाकर वो बड़ा सा मॉन्स्टर चीखते हुए बाहर निकलता है। आर्मी अपनी पूरी फोर्सेस उस पर डायरेक्ट कर देती है, लेकिन ये तो और भी खतरनाक होता है। यहाँ आर्मी ने एक बड़ा सा बॉम्ब तैयार कर लिया है उन क्रीचर्स पर गिराकर उन्हें मार डालने के लिए। पर अगर ये नौबत आई तो पूरा Chicago तबाह हो जाएगा। फिर डेविस और क्लियर चॉपर को बीच रास्ते पर खड़ा करके जल्दी से उस एंटीना वाली बिल्डिंग के लिए भागने लगते हैं। फिर वो गेट तोड़कर अंदर आते हैं और इंजेक्शन ढूँढने लगते हैं। ब्रेट और क्लेयर अपना सामान पैक करके शहर छोड़कर भागने की कोशिश कर रहे होते हैं। तभी उन्हें कैमरा के थ्रू डेविस और क्लेयर दिखते हैं। उन्हें ढूंढते ढूंढते वो इंजेक्शन मिल जाता है और बड़ी सावधानी से वो तीन इंजेक्शन निकाल लेते हैं। पीछे से क्लेयर की आवाज़ आती है और वो उन पर बंदूक तान कर खड़े हो जाते हैं और उनसे एंटीडोट वापस लेकर उसे जब्त कर लेते हैं। वो उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहते हैं, पर डेविस उन्हें मना करता है। क्लेयर बड़े आराम से बंदूक लेती है और ट्रिगर दबा देती है। फिर डेविस को वहीं छोड़कर वो केट को ऊपर ले आती है। फिर बिल्डिंग पर बड़ा सा झटका आता है और वो तीनों जानवर कूद कूद कर बिल्डिंग पर चढ़ रहे होते हैं उस रेडियो वेव को बंद करने। वो हेलीकॉप्टर में बैठने वाले होते हैं कि बड़ा सा gorilla छाती ठोक कर दहाड़ने लगता है। मुश्किल समय में ब्रेड क्लियर को छोड़कर भाग निकलता है। झटके से केट गिर जाती है और हेलीकॉप्टर उस पर गिरने लगता है कि डेविस आकर उसे बचा लेता है। जॉर्ज गुस्से से एंटीना को तोड़ने लगता है। केट बताती है कि उसके पास एक इंजेक्शन बचा है। अब उन्हें सिर्फ़ उसे जॉर्ज को देने का तरीका ढूंढना है। तभी क्लेयर उन्हें बंदूक दिखाकर रोक लेती है और जॉर्ज को डिस्ट्रैक्ट करने को कहती है ताकि वो बचकर निकल सके। तो डेविस आसानी से जाने के लिए मान जाता है और सीढ़ी पर जाके ज़ोर से जॉर्ज को आवाज़ लगाता है और फटाक से केट क्लेयर के हाथ से गन गिरा देती है और उसके पर्स में इंजेक्शन रख के उसे पंच कर देती है। पीछे से एक बड़ा सा हाथ आता है और उसे हवा में उछालकर बेरहमी से जॉर्ज उसे निकल जाता है। नीचे ब्रेड को हार्वी मिलता है और उससे लैपटॉप लेकर वो उसे बड़े आराम से जाते हुए देखता है और बाहर निकलते से कुछ ऐसा होता है, जिस पर हार्वी अपनी सिंपैथी दिखाता है। अब पूरी बिल्डिंग गिरने वाली होती है और डेविस और केट जान बचाकर वहाँ से भागने लगते हैं। जल्दी से वो एक हेलीकॉप्टर में बैठते हैं और उड़ने की कोशिश करते हैं। तीनों मॉन्स्टर बिल्डिंग को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर चुके हैं और बिल्डिंग गिरने वाली होती है कि उनका हेलीकॉप्टर जैसे तैसे घूमते घूमते टेक ऑफ़ करता है। बिल्डिंग गिरते से बहुत बड़ा धमाका होता है और उनका हेलीकॉप्टर क्रैश हो जाता है। डेविस और केट गेट खोलकर बाहर निकलते हैं और पूरे एरिया में धूल फैल गई है। अभी जॉर्ज उठ जाता है, लेकिन वो अब होश में आ गया है और वापस पहले जैसे डेविस को चिढ़ाने लग जाता है। वो हँसी रहे होते हैं कि पीछे से वो दोनों मॉन्स्टर जाग जाते हैं। फिर केट हार्वी के पास निकल जाती है एयर स्ट्राइक रुकवाने और डेविस और जॉर्ज इन मॉन्स्टर से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। जॉर्ज उस भेड़िए को उठाकर फेंकता है तो वो उड़कर वापस पलट जाता है। जॉर्ज और वो लड़ते हैं और वो भेड़िया जॉर्ज पर हावी होने लग जाता है। तो डेविस उसका ध्यान खुद की तरफ़ खींचता है। जब वो वहाँ आने लगता है तो वो मॉन्स्टर उसे मुँह में जकड़कर उसे यहाँ से वहाँ फेंकने लग जाता है। भेड़िया दर्द के मारे चिल्लाता है, लेकिन वो उसके मुँह को चबा चबा कर अलग कर देता है। अब वो मॉन्स्टर डेविस की तरफ़ भागता है और वो उबड़ खाबड़ रास्ते पर अपनी जान बचाकर भागने लगता है, पर आगे जाकर वो गिर जाता है। वो डेविस को मारने वाला होता है, पर जॉर्ज गुस्से से उसके सर पर वार कर देता है। तभी हार्वी कॉलोनल को फ़ोन लगाता है और उसके कहने पर स्क्रीन पे वो डेविस और जॉर्ज को लड़ते हुए देखते हैं। जॉर्ज के वार से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता और वो जॉर्ज के हाथ पैर भी चबाने लगता है। वो जॉर्ज को उठा के एक बिल्डिंग पर फेंकता है और उसके सीने में सरिया घुस जाता है। अब मिलिट्री को बॉम्ब गिराने में सिर्फ़ दो मिनट बचे हैं। जैसे तैसे जॉर्ज अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश कर रहा है। डेविस उस मॉन्स्टर पर वापस वार करता है, पर अपना मुँह खोलकर वो आगे आता है और हेलीकॉप्टर चबा जाता है। भागते भागते डेविस एक बिल्डिंग में घुस जाता है और वो मॉन्स्टर उसे चबाने वाला होता है कि जॉर्ज उड़ते हुए अपने हाथ में वो सरिया लेकर आता है और उसकी नोक को उसकी आँख में घुसा देता है, जिससे वो ज़ोर से चीखता है और वहीं खत्म हो जाता है। ये देखकर कॉलोनल सरप्राइज़ हो जाते हैं और एयर स्ट्राइक को कैंसिल कर देते हैं। जॉर्ज थक कर लेट जाता है और डेविस उसके हाथ के करीब आता ही है कि एकदम से उसकी आँखें बंद होकर उसकी साँसें रुक जाती है, जिससे डेविस पूरी तरह उदास हो जाता है। अभी पीछे से केट और हार्वी आते हैं और वो देखते हैं कि जॉर्ज की वजह से कितनी जानें बच गई। अभी जॉर्ज का हाथ हिलता है और वो पीछे देखता है। वो देखता है कि जॉर्ज ने जस्ट उसकी आँखें बंद करी और वो उससे बात करता है। तो जॉर्ज अपना हाथ उठाकर उसे मिडिल फिंगर दिखाता है और उस पर हंसने लगता है और वापस दोनों एक दूसरे से मस्ती मज़ाक करने लग जाते हैं। और इसी के साथ इस मूवी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.